कल इस भाई ने कमेंट किया था कि भाई प्लीज सर्वाइब का टिपसें ट्रिक दो तो देखो हीरो एक से मास्टर या तो मास्टर से हिलाइट मास्टर जाने के लिए सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट जो चीज होता है वो है गाईज जोन सर्वाइब लेकिन जातर बन देना जोन सर्वाइब गलत तरीके से करते हैं देखो जोन सर्वाइब करने के लिए आप लोगो को तीन चीजों का बहुत ज़्यादा ध्यान रटना होगा मतलब धीरच रटना और मैं आप लोगो बता देता हूँ अभी के टाइम जोन पुशर का डिमांड बहुत जादा है देखो रीजन के हर एक बंदा ना जोन पुशर अभी के टाइम ढूनता है क्योंकि उनको ना जोन पुश करके ना सर्वाइब करके रैंग को बचाना होता है तो वो लोग तो नहीं करते हैं इसलिए एक बैस जोन पुशर को ढूनते हैं तो उन में से मैं जो बैस लगा वो मैंने पिक अप कर लिया ठीक है उन में से ऐसा एक करेक्टर कॉम्बनिशन है जो कि हर एक बंदे ने सजिस्ट की एन भी भाइनी की यह रीतु पजाबती भाइनी की एड़ अर्यान गेमिंग नीं भी किये तो गाइस यह जो करेक्टर कॉम्बनिशन है यह बेसिकली सर्वाइबिंग कॉम्बनिशन है और इस कॉम्बनिशन में सबसे पहले आप लोग को लेना है के करेक्टर जो कि आप लोग को EP से HP कनवर्ट करके देगा उसके बाद लेना है मिशा करेक्टर जो कि आप लोग को जोन सर्वाइब और जोन रोटेशन करने में मदद करेगा और उसके बाद लेना है नॉटरो करेक्टर जो कि आप लोग को गारी चलाते के टाइम HP प्रवाइट करेगा, मतलब जोन जब जोन रोटिशन मारोगे, जोन सर्वाइब करोगे, गारी चलाते चलाते, मिशा करेक्टर लेगे, तब आप लिगो को ये नेटरो करेक्टर हेल्थ परा कि देगा, और लास्ट में गाइस लेना है मिक्सिम करेक्टर, जिसके मदद से आप लिगो को पैड में लेना है, और ट्यो पैड क्या करगा, जब भी आप लोग मेडिकेट मारोगे, तब आप लिगो को EP प्रोवाइट कर देगा, और लोड आउट में आप लिगो को लास्ट में लेना है, सिक्रेट क्लू, तो सब कुछ मैंने ठीक टाक से ले लिया, एक दो बंदे उत्रे होंगा, लिकिन मेरे को कोई बंदा दिखा नहीं, जब भी आप लोग सर्वाइब करके खेलोगे, तो उससे पहले आप लोगो को प्लैन मना के गेम में जाना होगा, जैसी कि मैंने इस मैच में प्लैन मनाया, कि मैं इधर दूर लेंडिंग करूँगा, उसके बाद गारी लेके एक दम जोन के साइड में रहूँगा, और जितना होसा कि उतना कोईन कलक करूँगा, एन एक अच्छा सा लूट करके कैंपिंग करूँगा, तो ये प्लैन मना के मैंने इस मैच को स्टार्ट किया है, तो मैंने इधर थोरा बहुत लूट कर लिया, क गारी लेके एक दम सीधा चला गया, जा पर मेरा रिसप्लाइ मैब गिरा है, और उधर जाने के बाद मैने देखा कि जो रिसप्लाइ मैब है वो ब्रीज के उपर है, तो भाई इधर सो गारी लेके नहीं चा सकते, तो इसले मैं गारी गुमा के जाने लागा, तो उसके यदा से जांके एक लेकर मैं बाद किया चला कर रा है, और भाई लेकर लीट के ऑद देखा बंद किया चुआ कर रहा है, लेकिशनी गेक होई ब्रुट कै लिए लीड मैं आपा मैं गारी लेकर मेरे को उपन कर खेली लिए, अर गाइस को मेरा लूट था वो मैने लिया उसको बाद गारी लेके जोन के बाहर ही घुमता रहा देख सकतो आप लोग टोकन करता रहा हो इधर 여ुझोन के बाहर गुमता रहा और आप लोग एक चीज़ देख सकतो मेरा है एक परसंड भी कम नहीं हो रहा क्योंकि तो तीन तीन बंदे ने एक ही combination comment किया है तो भाई लोग thank you so much इस combination को मेरे साथ share करने के लिए उसके बाद guys मेरे पास 1700 token थे तो मैं चला गया पिंग मेंडर मेंडर मेंशन के सामने जो की मेरे सामनी गिरा था और guys इदर से जाके मैंने machine gun x खरीद लिया 4x करीद लिया उसके बाद level 4 का best करीद लिया उसके बाद गारी लिए इदर से निकल गया और उसके बाद आप लोग देख सकतो मेरा 2 kill हो चुका है और अभी 15 बंदे अलाईव है अभी भी top 10 नहीं आया तो इसलिए मैं fight ने लूँगा अभी जाके camping करूँगा और अभी देखो second zone खतम हो चुका है third zone start हो चुका है तो अभी क्या करना है third zone में आप लोग को हमेशा zone के अंदर कोई भी एक permanent cover लेके camping करना है जैसी के अभी देख सकतो मैं एकदम zone के middle पर जा रहा हूँ उदर जाके कही पर भी उची जगा पर जाके बैठ जाओंगा और जोन सर्वाइब के लिए सबसे important चींच जो है वो है guys passion मतलब आप लोग को एकदम धेरे रखना होगा धीरेज रखना होगा आप लोग को पागल होने से नहीं होगा आप लोग को एकदम जानती से gameplay करना होगा सोच समझ के gameplay करना होगा तब ही जाके आप लोग अच्छा zone pusher बन पाऊगा अभी middle में आके एक permanent cover लेने से मेरा फाइदा है क्या होगा देखो सबसे पहले तो guys zone के बाहर से जो बंदे लोग आएंगे उनको मैं अराम से spot करके मार पाऊंगा उसके बाद कोई बंदे के बीच अगर fight होता है तो मैं उदर third party कर पाऊंगा तो इसके लिए मैंने सोचा सबसे best जगा कौन सा होगा उपर तो इसलिए मैं आके मार से लिक्टे निक के एकदाम सबसे लंबा जो गर है उसकी उपर चार गया उसको बाद इधर उपर चानने के बाद मैंने देखे एक बंदा zone के बावर से अंदर आ रहा है लेकिन उसका glowal 4 के उसको खतरनाग damage दया बहुत सारे glowal मारे बंदे ने मैंने सब glowal उसके तोड़ दिया लेकिन लांस्ट वी बंदा ना पतर की कबर में चलागा लेकिन मैं वेट करने लगा वह जब भी निकलेगा मैं उसको खतरनाग damage देके मार दूगा लेकिन बंदी के बास सेंटनु करेक्टर था जिसके बचा से बंदा इजली बच गया उसके बाद मैंने इसको छोर के इधर आया और इधर आके देखा एक बंदा ऊपर बैठा है और मुझे उसको खतरनाग damage दिया मेशन गैन एक्स का लेकिन बंदा बहुत जादा देमेज खाके Orion बन गया और मेरे को भी damage दे दिया मैने फटाक से ग्लुवल मारा उसको बाद के मैने फिर से उसको डेमेज दिया और बंदे को लास्ट में इजली फिनिश कर दिया तो इसको मानने को बाद मेरा टूटल चार गिल हो गया था था एक बंदा एक बंदे के साथ तो इसका फाइदा हो अगे मैने फिर पर्टी करके इस वंदे को इसी बंदे को uisप्रेय गर्ले करके इजली मार दिया तो इसको मांने को default मेरा 5 गिल हो गया था और गाइस अभी बंदे बचेते चे और यह चे बंदे थे ना सारे के सारे बंदे केम्पिंग कर रहा था कोई भी बंदा फाइट नी कर रहा था सब के सब कैम्पिंग कर रहे थे पर्मनेंट कबर लेके और गाइस उसी टाइम जोन भी छोटा होने लगा तो मैंने किया कि उपर से दीरे-दीरे करके नीचे आ गया और नीचे आगे सामने एक लूट बोक्स था तो मैंने उसको हलका सा लू बहुत जादा सर्भाइव आप लोगो करना होगा क्योंकि लास्ट जोन के जो बंदे लोग होते है ना वो बहुत जादा खदरना हो उसके बाद गाइस देखा मैंने तीन मंदे अलाइव है मेरे को लेके बंतलब दो बंदे बचे है तो मैंने किया कि इस घर के अंदर चला और लास्ट एक बंदा बचा था जिसको मानने से मेरा विया हो जाता लेकिन वो बंदा ना ऊपर था और उसके पास advantage था headshot मानने का क्योंकि उपर से कोई भी गोली चलाओ direct head भी लगेगा तो उसका advantage उसके पास था जिसके वज़े से मैं डर्क के एकदम कबर लेके बैठा थ और थोरा सभी उसको peak नहीं दे रहा था उसको छुप छुप के थोरा थोरा damage दे रहा था लेकिन उसके सामने नहीं जा रहा था खुलने में नहीं जा रहा था लेकिन जब zone एकदम छोटा हो गया था तब मेरे को तो obviously जाना होगा तो मैंने glowal मार के उत्तर जानी ही लगा था लेकिन बंदने एक ही गोली मारा भाई direct head पे लग गया भाई क्या ही बताओ देख सकते हो आप लोग तो unfortunately मेरे को इस match में बुया नहीं मिला लेकिन 26 का अच्छागा सा प्लस में लिगा है उसके बाद guys मेरे पास और एक character combination है जो कि आप लोगो नहीं बताया है वो तो guys बहु लेक्टर और उसके बाद ले रहा है मारो करेक्टर और लास्ट में guys भाई ने बोला था मेक्सिम लेने के लिए लेकिन मैंने लिया है मिशा करेक्ट और पैड में guys रकी पैड और लोड आउट में है सिक्रेट क्लू तो सब कुछ ठीक ठाक करके मैं चला गया गेम के अंदर और इस combination के साथ seriously बता रहो बहुत जादा ओपी लगता है gameplay करने में आप लोग बस गेम को देखो पाई उसके बाद आप ही बताना तो इस मैच में सिक्रेट क्लू गरिया था left side में और guys इधर में जा रहा था सिक्रेट क्लू खोलने लेकिन मेरे साथ ना और वी बहुत सारे इधर उतर गये थे पता नहीं क्यों वो भी survive कर रहे थे शायर तो इधर उतर के मैं सिक्रेट क्लू खुल के अपना resupply map से सब कुछ ले लिया उसके बाद थोरसा इधर उधर लूट के मैं थोरसा सामने जाके देखते हूं तीन चाहर बंदी एक साथ fight कर रहे तो मैं एक बं है लीकिन सामने देखते हूं एक बंदा उसको मैं खतरनाक damage देता हूं नीचे उतर जाता है मैं कि अगर तो मेरे पास जो mini launchpad है जो मेरेको सप्लाइम means से मिला है उसको यूँस करकि उसके चला जातो मैं उसके सामने जाके fatak से glowal मारता हूं उसके बंदा उदर से गूब के आता है और मैं इधर से जाके एक खतरनाग headshot मारता हूँ है M18 का और बंदा फिनिश तो इसको मानने के बाद 2 kill complete कर लेता हूँ और उसके बाद थोरा सा इधर इसको लुट लेता हूँ देखो इस combination के साथ आप लोग तो survive करोगे लेकिन starting के एक मिनिट आप लोग कोई बंदा अगर दिखे तो उसके साथ fight लिया करो क्योंकि starting में अगर मरोगे तो फिर से आप लोग revive हो सकते हो ये सोच लेकिन मैं इन दोनों बंदी के साथ fight किया हूँ ठीक है और इनको मार पाया हूँ तो एक मिनिट मेरा निकल गया और गाइस मेरको अभी fight लाइट नहीं लेना तो इसलिए मैंने किया किया थोरा सा सामनी जाके एक गारी मिला मेरको टुक टुकी मिला उसको ही लेके मैं इधर से निकल गया कब तक जब तक ना top 10 आ जाए लेकिन इसके बीच अगर देखता हूँ कोई बंदी के बीच fight हो रहा है तो third party करूँगा मैं 100% तो ये plan बना के मैं इस match को खेल रहा हूँ उसको थोरा से सामनी जानी को है टुक टुक छोड़के मैंने ये blue color का car ले लिया ये गारी ना बहुत जादा खतरनाक है इसको तोरने में बहुत जादा मैनत लगता है जो भी है guys इस गारी को लेके एकदम खतरनाक तरीकी से मैं survive कर रहा था और चारो तरफ घूम रहा था तो बहुत टाइम तक घूमनी के बाद मैंने देखा scanner पर दो बंदी के विच फाइट हो रहा है तो मैं चला गया थटपटी करने लेकिन उनके सामने नहीं गया एकदम दूर जाके permanent cover लिया एक airdrop का और maru character का ability यूज करके long range से मानने का सोचा तो इधर मेरे को airdrop से मिल गया AWM जिसके मदद से एकदम scoping करके मैंने बंदे को hame किया एकदम head को hame किया उसके बाद directly headshot मार की इस बंदे को खतम कर दिया तो इसको मानी के बाद हो गया था मेरा 3 kill complete and उसके बाद मैं चला गया zone के बाहर और zone के बाहर क्यों गया क्योंकि guys पिंग vendor mission से मेरे को machine gun x खरीदना था और level 4 का best खरीदना था तो इसलिए एकदम zone के बाहर चलागा लेकिन कोई problem नहीं हुआ मैं बिंदास देख सकतो आप लोग 4 zone में भी zone के बाहर हो लेकिन कोई tension नहीं है मेरे पास K character है तो इधर से पिंग vendor mission से सब कुछ collect करके मैं फिर से गारी लिया और गारी लिके इस बर कहा जाओंगा एकदम permanent cover में क्योंकि मैंने आप लोग को बोला था third zone में और fourth zone में आप लोग को middle में जाके कोई भी एक permanent cover लेके बैठना है और चारो तरफ देखना है कौन बंद आप zone के बाहर से पैदल आ रहा है उनको spot करना है और guys मारना है जैसी के आप लोग देख सकतो इतने सारे खतरनाग बंदे के बीच से मैं अराम से zone rotation मार के middle पे आ चुका हूँ मिशा करेक्टर के मदद से और guys मैं आप लोग को बता देता हूँ हर एक solo rank push match पे जातर बंदे ना ये zone rotation करते time मरते हैं जैसी के आप लोग अभी देखना मैं इधर बैठा हूँ अराम से एकदम कबर लेके अभी जो भी बंदा पैदा लाएगा zone rotation मार के zone के अंदर मैं उन सभी को spot करके कैसे मारता हूँ तो इसलिए मैं हमेशा आप लोग को बताता हूँ zone rotation जब भी आप लोग करो उस time गारी लेके zone rotation मारो नहीं तो आप लोग 100% मरो जैसी कि इधर आप लोग देख सेकतो एक बंदा zone की किनारी से आ रहा है उसको मैंने spot करके क्या ही खतरनाक damage दिया mission gun axe का और बंदा finish तो यही च को माननी के बाद मेरा हो गया था 5 kill complete और अभी 4 बंदे लाइफ थे और अभी आप लोग देख सकते हो zone एकदम छोटा हो चुका है तो मैं अभी गारी नहीं लूँगा पैदल ही रहूँगा तो guys पैदल अगर आप लोग को zone rotation मानने है तो कैसे मानने पहले तो आप लोग को एक्दम किनारी-किनारे से जाकर प्रमानने कर लेके आप लोग को बयाठ जयाना है जैसे कि आप लोग को देख सब्खे सकता हुआ किक जा के किनारी किनारे से आक है यदर आके प्रमानेंट कबर लेके but गया हो तो अभी मुझे चोड़के दो ओन्डे मतला तो 2 बंदे काब इदर वो damage खाएगा जसी कि एक बंद आया damage खाके और guys उसको मैंने खतरनाग headshot मारके easily finish करके बुईया ले लिया बाई इस तरह guys आप लोग कोई भी match को इस tips and trick के मदद से easily जीच सकते हो ठीक है तो guys आज का वीडियो कैसा लगा प्लिस कमेंट बे बताना और वीडियो अगर अच्छा लगे एक लाइक करते ना और चैनल पर नए हो तो मेरे वाई लोग चैनल को सस्काइब करके पास में जो पहला है गाने ना उस कॉल पर सट करते ना so guys मैं में मिलता हूँ आप लोगो नेक्स्ट वीडियो में तब तक लें पाई guys love you all